जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग डिस्कस करेंगे oxidation of organic compounds. तो आइए देखते हैं organic compounds में oxidation कैसे होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा कि कुछ रिएक्शन दिए हुए हैं। पहले हम लोग रिएक्शन को देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने पहला अल्कोहल लिया है। अल्कोहल से हमारा कंपाउंड जो है एल्डिहाइड बन रहा है और एल्डिहाइड से हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड बन रहा है। क्लियर है आपको? यहाँ पर हमने बेंजल्डिहाइड लिया है और उससे हमारा बेंजोइक एसिड बन रहा है। क्लियर है आपको? यहाँ पर हमने एल्केन लिया है और एल्केन से हमको एल्कीन मिल रहा है। अब यहाँ पर देखें अगले वाले रिएक्शन, यहाँ पे हमने प्राइमरी एमीन लिया है, इस एमीन से हमको इमीन मिल रहा है। क्लियर है? इससे हमको इमीन मिल रहा है। ये कुछ रिएक्शन बची हुई थी, इनको भी देख लीजिए। तो यहाँ पर देखिए फिनोल लिया हुआ है, यहाँ पर बेंजीन लिया हुआ है, यहाँ पर हमने एक एलिसाइक्लिक डाइइन लिया हुआ है। बच्चों इन रिएक्शन को ध्यान से देखिए। सवाल फिर से वही है कि बताइए ये रिएक्शन का टाइप कौन सा है। तो मैं कहता हूं कि ये सारे के सारे रिएक्शन जो हैं ये oxidation रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रही हैं। All these are the example of oxidation reaction. अब कैसे oxidation है आइए उसको जान लेते हैं। छोटी क्लास में आपने जाना था कि removal of electron is known as oxidation. Clear है? ऐसा आपने चैप्टर है आपका रिडॉक्स, उसमें पढ़ा है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप। लेकिन organic compounds में ये वाला जो कंसेप्ट है oxidation number का, ये हमेशा सक्सेसफुल नहीं होता है। इसको आप हमेशा नहीं लगा पाते हैं क्योंकि ये वेरी कर जाता है, रिजल्ट इसके वेरी कर जाते हैं। तो उसके लिए हमने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, तो वहां पर आप जान लेंगे कैसे oxidation पहचानते हैं। फिलहाल अगर थियोरेटिकली बात करें तो वो जान लेते हैं कि हम लोग कैसे पहचान पाए। यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे जो आपका स्टार्टिंग मटेरियल अल्कोहल है, अल्कोहल में जो आपका फंक्शनल ग्रुप है वो OH है और ये OH इस कार्बन के साथ कंबाइन है। क्लियर है आपको? अब यहाँ पे देखिए इस कार्बन पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हो गया है, यानी कि यहां से देखिए H कम हो रहा है। बच्चों यहां पे फोकस करना है आपको, इस वाले कार्बन पे H कम हो गया है। क्लियर है? और नेक्स्ट वाले रिएक्शन के बाद यहां पर ऑक्सीजन का नंबर बढ़ गया है। देखिए तो यहां पर हाइड्रोजन कम हुआ इस वाले स्टेप में और इस वाले स्टेप में ऑक्सीजन बढ़ गया, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पर भी सेम है, CHO group है, एल्डिहाइड ग्रुप है, यहाँ पर H जो है वो कम हो गया है और उसकी जगह पर आ गया है OH, O आ गया है बच्चों, क्योंकि O directly combine है इस कार्बन के साथ। क्लियर है? H तो O से जुड़ा हुआ है तो ये H इस कार्बन पे कंसिडर नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे एल्केन लिया हुआ है, एल्केन की अगर बात करें तो यहाँ पर इस वाले कार्बन पे दो एच थे, यहाँ पे तीन था, लेकिन जब रिएक्शन हुआ तो यहाँ पे हाइड्रोजन का नंबर दोनों कार्बन पे कम हो गया है। क्लियर है कुछ? अगले वाले स्टेप में देखिए यहाँ पर इस वाले कार्बन पे नाइट्रोजन लगा है और यहाँ पर H का नंबर कम हो रहा है, जिससे बना है आपका इमीन। क्लियर? अब नेक्स्ट वाली देखते हैं। देखिए यहाँ पर बेंजीन के कार्बन पे OH लगा था, लेकिन जब रिएक्शन हुआ तो बेंजीन पे केवल एक O लगा था, रिएक्शन के बाद बेंजीन पे दो ऑक्सीजन आ चुके हैं। क्लियर है? यहाँ पे देखिए बेंजीन पे कोई भी हेटेरोएटम नहीं है, सारे कार्बन आपस में जुड़े हुए हैं, लेकिन रिएक्शन के बाद यहाँ पे ऑक्सीजन एटम कार्बन पे बढ़ जाते हैं। इस रिएक्शन में भी कुछ ऐसा ही दिखाई पड़ेगा आपको। यहाँ पर इस एलिसाइक्लिक कंपाउंड में डबल बॉन्ड जहाँ पर था वहाँ पर बॉन्ड का नंबर कम हो गया है और ऑक्सीजन कार्बन के साथ कंबाइन हो गया है। बच्चों आपने देखा कि ये सारे के सारे एग्जाम्पल जो हैं oxidation के हैं। यहाँ पे हर एक रिएक्शन के अंदर क्या चेंज हुआ है वो हम डिस्कस कर चुके हैं, वो सारे पॉइंट आपके ध्यान में है। अगर उन पॉइंट के बेस पे हम लोग यहाँ पे इन रिएक्शन को होने वाले oxidation को अगर डिफाइन करना चाहें तो कैसे डिफाइन कर पाएँगे, आइए देखते हैं। Oxidation of organic compounds is the reaction in which number of carbon heteroatom bonds increase और number of carbon hydrogen bonds decrease. बच्चों यही आपको इन सारे एग्जाम्पल में दिखाया था, चाहे एलिफेटिक का हो या एरोमेटिक का हो, हर एक कंपाउंड में कार्बन के साथ जब भी कोई हेटेरोएटम जुड़ जाएगा, हेटेरोएटम मींस वहाँ पर कार्बन के अलावा कोई भी इलेक्ट्रोनेगेटिव या हेटेरोएटम आकर जुड़ जाएगा रिएक्शन के अंदर, तो वो oxidation कहलाएगा। इसके अलावा एक चीज और भी है, जिस कार्बन पे चेंज हो रहा है अगर उस पे हाइड्रोजन का नंबर कम हो जाए, कार्बन एच यानी एच का नंबर कम हो जाता है, तो वो रिएक्शन भी oxidation कहलाता है। या फिर कार्बन पे कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव या हेटेरोएटम आ जाता है तो वो प्रोसेस, वो रिएक्शन भी oxidation कहलाता है। इन सारे एग्जाम्पल में आपने यही देखा था, चाहे बेंजीन का हो, चाहे यहाँ पर डाइईन का हो, फिनॉल का हो, एमीन का हो, एल्केन का हो, एल्डिहाइड का हो, अल्कोहल का हो, हर एक एग्जाम्पल में कुछ ऐसा ही हुआ है। हर एक में हाइड्रोजन का नंबर कार्बन पे कम हुआ है और कार्बन के ऊपर हेटेरोएटम बढ़ गया है। ये देखिए यहाँ पे बॉन्ड जो है कार्बन पे एच का नंबर कम हुआ है और यहाँ पे हेटेरोएटम बढ़ गया है। अब सवाल ये है कि सर ये हेटेरोएटम क्या हो सकता है? तो बच्चों ये हेटेरोएटम जो है, halogen atom, nitrogen atom, sulphur atom, oxygen atom, इनमें से कोई भी एटम अगर कार्बन पे जुड़ जाता है तो वो रिएक्शन कहलाता है oxidation इन organic compound, यानी वो organic compound oxidise हो चुका है। क्लियर है आपको?
अब लेते हैं oxidation state of some functional group. कुछ फंक्शनल ग्रुप में जब oxidation होगा तो वो फंक्शनल ग्रुप कौन से फंक्शनल ग्रुप में कन्वर्ट होता है। बच्चों अभी आपने देखा था कि अगर एल्केन का oxidation हुआ है तो वो एल्कीन में कन्वर्ट हो जाएगा और एल्कीन ऑक्सीडाइज होके इपोक्साइड देता है। एल्कोहल का अगर oxidation होता है तो आपको एल्डिहाइड मिलता है, एल्डिहाइड का oxidation होता है तो कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है, जबकि एमीन ऑक्सीडाइज होके इमीन देता है। तो आइए देखते हैं वो कौन से रिएजेंट हैं जो मेनली oxidation के लिए यूज किए जाते हैं। ये हैं कुछ हमारे कॉमन ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट जिनको ऑक्सीडेंट भी बोलते हैं, जिनमें पोटेशियम परमैंगनेट जिसको के एम एन ओ फोर बोलते हैं। बच्चों यहाँ पे नाम लंबे होते हैं, उनको शॉर्ट किया हुआ है। पीडीसी आप जानते हैं, पीसीसी, ये हमारे यूज किए जाते हैं, ये हमारे सेलेक्टिव ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। M N O two, A G two C O three, M N O two, C A N, A B N O, allyl di ethyl phosphate, S E O two, O S O four, C R O three, H N O three, N B S जिसको एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड बोलते हैं, Jones reagent, T B N, T B P B, T E M P और टेम्पो बोलते हैं इसको, Burgess reagent, M C P B, metachloroperbenzoic acid, H two O two pyridinium N oxide, sodium periodate pyridinium dichromate, A I B N aza isobutyro nitrile बोलते हैं। इसके अलावा कुछ और भी हैं जिसमें ruthenium tetroxide, thalium nitrate, iodobenzene diacetate. तो बच्चों ये हमारे एग्जाम में आने वाले कुछ कॉमन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं। इनमें से हम लोग कुछ ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उनमें से था हमारा ruthenium tetroxide, thalium nitrate, iodobenzene diacetate. इसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ये तीनों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो चुके हैं और इनमें से काफी जो हैं उनके वीडियोस, उनके रिएक्शंस, उनके यूजेस हम लोग फ्यूचर में आपको देखने को मिलेंगे। जल्दी ही उनकी वीडियो आपको मिल जाएंगी। और बच्चों ये ही वो कॉमन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं जो मेनली एग्जाम में आते हैं, चाहे आपका जेई का एग्जाम हो या फिर आईआईटी जैम का एग्जाम हो आपका, या फिर नेट या गेट का एग्जाम हो, यहां से इनमें से क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो आप इनको कीजिए और अपने नंबर लॉक कीजिए।